प्रोग्रामिंग पर। और उम्मीद करता हूँ आप सब ने पुराने लेक्चर जो है वो आप उसे रेगुलरली देख रहे होगे और प्रैक्टिस भी कर रहे होगे, ठीक है। जो लोग नए हैं मैं उन्हें रिकमेंड करूँगा जो हमारा पिछले साल का जो Blockchain कोर्स है वो जाकर देखें, ठीक है। जावास्क्रिप्ट की बेसिक्स थोड़ी सी ले लें और फिर जो है वो हमारी Ethereum smart contract programming पर आएँ, ठीक है। और कुछ लोगों के सवालात भी थे, ठीक है। और अगेन ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत important for web three development, for financial astrology, for your freelancing work. और मैं आज थोड़ी सी बात भी करूँगा कि आप अपनी प्रोफाइल बेहतर कैसे करेंगे, ठीक है, अपनी प्रोफाइल, ताकि आपको फ्रीलांसिंग वर्क काम मिलने में थोड़ा आसानी हो। और एक आप Blockchain डेवलपर, आप अपना अभी से ही करियर पाथ जो है वो उसे बनाना शुरू करें, ठीक है। तो ये सब बातें करेंगे। तो आज का लेक्चर जो है वो जो है वो हम ज़रा पहले चल लेते हैं कि हमने जो है वो लास्ट टाइम जो है वो कौन से पे जो है वो लेक्चर नंबर फोर जो था हमने उसमें क्या सीखा था। तो चलें जी, पहले तो ज़रा जो लेक्चर नंबर फोर था हमने उसमें कंस्ट्रक्टर फंक्शन जो है वो बनाना सीखा था, ठीक है। क्या होता है कि भाई वो एक ही बार रन होता है। और फिर हमने कीवर्ड्स व्यू एंड प्योर के ऊपर जो है वो और उसको डिटेल में देखा था, और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी हमने दो बनाए थे, ठीक है। फिर हमने ग्लोबल वेरिएबल जो कि एम एस जी है, और उस एम एस जी का हमने एक पहली बार एक ग्लोबल वेरिएबल हमने यूज़ किया था M S G dot sender के नाम से। और वो होता क्या है कि बेसिकली वो एक एड्रेस होता है, ठीक है। तो जो भी उसे कॉल करेगा M S G dot sender, जो भी वो, मतलब अगर मैं हूँगा तो मैं अगर वो कोई फंक्शन भी कॉल कर रहा हूँ तो मैं एक एड्रेस के ज़रिए कॉल करूँगा, तो मेरा address M S G dot sender होगा, ठीक है। अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय कर रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय करने वाला भी उसका कोई ना कोई एक एड्रेस होगा, तो वो भी M S G dot sender में आएगा। M S G dot sender से मैं हासिल कर सकता हूँ किसी का भी एड्रेस, ठीक है। तो और हमने एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखा था, I think हमने दो लिखे थे, ठीक है। चलें ये अपडेट कर लेंगे। तो ये तो हो गया पुराना लेक्चर। और ज़रा मैं एक और बात जो है वो मैं जो है वो कमेंट्स देखता रहता हूँ, ठीक है, हर लेक्चर के। तो एक दो लोग थे जो पूछ रहे थे कि ट्रफल फ्रेमवर्क जो है वो हम यूज़ क्यों नहीं कर रहे ट्रफल, ठीक है। देखें अभी जो है वो हमारा जो मकसद है वो यही है कि हम सॉलिडिटी के ज़रिए पहले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखना सीख लें, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की बेसिक्स हासिल कर लें, फिर हम डिफरेंट स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखें, एक कॉइन स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखें, एक मल्टी सिग का प्रोजेक्ट बनाएं, ठीक है, और एक लॉटरी का कॉन्ट्रैक्ट बनाएं, ताकि जब हमें एक प्रोडक्शन बेस्ड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखना आ जाएगा तो फिर जो है वो हम ट्रफल के फ्रेमवर्क के ऊपर भी चले जाएंगे। क्योंकि बहुत से लोग देखें ट्रफल के फ्रेमवर्क के ऊपर मैं अभी भी जा सकता हूँ, लेकिन अभी भी लोगों को बहुत मुश्किल होगी, क्योंकि ट्रफल का फ्रेमवर्क अगेन आपको जो है वो ट्रफल का फ्रेमवर्क पहले मैं इंस्टॉल करवाऊंगा, वी एस कोड मैं लोगों से इंस्टॉल करवाऊँ, फिर जो है वो वो मैं ट्रफल का फ्रेमवर्क जो है वो मॉड्यूल जो है वो इंस्टॉल करवाऊँ, फिर डिफरेंट कमांड्स हैं अगेन ट्रफल इनिट करवाऊँ, ठीक है, ट्रफल के कंसोल में जाके अपने सॉलिडिटी के स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को टेस्ट करूँ। तो देखें अभी जो है वो रिमिक्स के ऊपर कितनी सारी चीज़ें आसान हैं। मैंने रिमिक्स पे ही कॉन्ट्रैक्ट लिखूँ और जो है वो मैं वहीं पर ही टेस्ट कर लूँ, मुझे कोई कमांड लाइन टूल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल ट्रफल के ज़रिए हम करेंगे, ट्रफल फ्रेमवर्क के ज़रिए किस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय होता है, किस तरीके से टेस्ट किया जाता है, वो बिल्कुल हम करेंगे। लेकिन अभी जो मकसद है कि हम सॉलिडिटी तो सीख लें, ठीक है। पहला ये सवाल था लोगों का। और एक दो और भी सवाल थे कि लोग जो है अपनी कोड के फाइल को सेव नहीं करते हैं और जो है वो फिर जो है वो ग्रुप में और पोस्ट में ही अपना स्क्रीनशॉट पेस्ट कर रहे हैं। तो प्लीज़ फाइल को सेव करें और फिर कोड को रन किया करें। ये उनके लिए जो पुराना कोर्स जो है वो Blockchain के ऊपर है, जावास्क्रिप्ट के Blockchain का जो कोर्स है लास्ट ईयर का, वो जो अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो प्लीज़ अपना फाइल को सेव करने का कंट्रोल प्लस एस करें और फाइल को सेव करें और फिर जो है वो कमांड जो है वो उससे आप अपने प्रोग्राम को रन करें, ठीक है। तो ट्रफल के ऊपर बात होगी, बिल्कुल हम सीखेंगे, पहले हम सॉलिडिटी सीख लें, ठीक है। तो ये तो था कि अब जो है वो हमने लास्ट लेक्चर में constructor function, V O N pure का कीवर्ड और M S G dot sender सीखा था और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी लिखा था हमने, ठीक है, अपने प्रैक्टिस के लिए। चलें जी, आज का जो लेक्चर है उसके लिए उसके ऊपर ज़रा बात कर लेते हैं कि आज हम उसमें एक नई data type, address data type, उसके ऊपर हम बात करेंगे, मैपिंग डाटा टाइप, मैपिंग क्या होती है उसके ऊपर बात करेंगे, और फिर जो है वो हम एक दो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखेंगे अपने प्रैक्टिस पर्पज़ के लिए, जिसमें हम एड्रेस का भी यूज़ करेंगे और मैपिंग का भी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया कि इस लेक्चर में मैं जो है वो आपके आपके एक और चीज़, आपको एक नई चीज़ बताता चला जाऊं कि हम लिंक्डइन, मैं कह रहा हूं कि भाई हमें एक Blockchain डेवलपर को अपनी प्रोफाइल बनाना शुरू कर देनी चाहिए आज से। आप सीख रहे हैं सॉलिडिटी, बहुत अच्छी बात है, आप थ्री के डेवलपर बनने जा रहे हैं तो आपकी प्रोफाइल भी अभी से ही अप टू डेट होनी चाहिए, ख़ास तौर पे लिंक्डइन की प्रोफाइल। अगर मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई लिंक्डइन की प्रोफाइल के ऊपर अगर हम बात करते हैं, मैं एक आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। I think आप मेरी स्क्रीन देख सकते हैं, ठीक है। ये प्रणव महेश्वरी एक इंडियन डेवलपर हैं, Blockchain डेवलपर हैं, ठीक है, ग्राफ प्रोटोकॉल के लिए काम करते हैं। तो मैं भी चाहता हूँ कि अगर आपने शुरू किया Blockchain डेवलपमेंट सीखना शुरू किया तो आप भी अपनी LinkedIn profile up to date करना शुरू करें। कैसे करना शुरू करें, तो थोड़ी बहुत मैं आपको टिप्स बता देता हूँ, थोड़ी बहुत आप जो है वो ऑनलाइन सीखें कि लिंक्डइन की प्रोफाइल और किस तरीके से बेहतर बनाई जा सकती है। सबसे पहले तो यहाँ पे जो है वो अपना आप लिखें कि भाई आप इस वक्त वर्किंग ऑन वेब थ्री, ठीक है, ठीक है, आप लिख लिख सकते हैं सॉलिडिटी डेवलपर इस वक्त लिख सकते हैं, ठीक है। और जो है वो आप लिख सकते हैं कि भाई इवन जो है वो कि एन एफ टी डेवलपर अभी ना भी लिखें, लेकिन जो है वो इस तरीके से कि इथीरियम डेवलपर ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से और भी चीज़ें बात करते हैं कि let suppose अपना अबाउट अबाउट में बहुत अच्छा लिखें अपनी कि जो है वो solidity आप सीख रहे हैं, ठीक है, आपको जो है वो थोड़ा बहुत आपकी अगर कोई प्रोग्रामिंग का बैकग्राउंड है या कोई प्रोजेक्ट भी किया, या आपने जो है वो इवन न्यू भी है प्रोग्रामिंग केस में तो कोई बात नहीं, आप इसको जो है वो एक एज अ बिगनर भी जो है वो अपना कोई बिगनर से अबाउट बनाएं और यहाँ पर जाके लिखें, आपकी एक प्रोफाइल बनना शुरू हो। फिर एक्टिविटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक्टिविटीज़ मैंने पहले से इसका टैब जो है वो खुला हुआ है, देखिए एक्टिविटीज़ ऐसी शेयर करें या ऐसी पोस्ट डालें रोज़ाना लिंक्डइन के ऊपर। देखिए आपने पहला स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखना लिखा, आपको let suppose हमने लास्ट लेक्चर में क्या सीखा था कि M S G dot sender आपने समझा समझा, ठीक है, तो आप उसी से रिलेटेड एक अपनी वर्डिंग्स में एक M S G dot sender को ये एक्सप्लेन कर दें और लिंक्डइन के ऊपर जाके आप अपनी एक पोस्ट कर दें। बहुत बिल्कुल इसी तरीके से शुरू कर सकते हैं। आप कोई भी चीज़ सीख रहे हैं solidity की, आप उससे रिलेटेड अपनी अपने अल्फाज में, ठीक है, किसी भी चीज़ को कंस्ट्रक्टर फंक्शन को बता दें क्या, ठीक है, बिल्कुल कोई बात नहीं है। मैपिंग को बता दें कि मैपिंग कैसे काम करती है, दो से तीन लाइनें लिखें और यहाँ पे पोस्ट कर दें, आपकी एक्टिविटी स्टार्ट हो लिंक्डइन के ऊपर, आप एज अ Blockchain डेवलपर लोगों को नज़र आए, ठीक है। अच्छा, अब जिस तरह से इसकी इस डेवलपर की आप एक्टिविटी देख सकते हैं, इस तरीके से Blockchain रिलेटेड एक्टिविटीज़, कोई भी न्यूज़ आ रही है वेब थ्री के, बहुत से कॉइन टेलीग्राफ को सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे न्यूज़ देखें, ठीक है, वेब थ्री से रिलेटेड, Blockchain से रिलेटेड क्या चीज़ नहीं आ रही है, क्या चीज़ अपडेट हो रही है, ठीक है, तो उसको समझें, थोड़ा बहुत भी समझ में आता है अपनी वर्डिंग्स में यहाँ पे जाके पेस्ट कर दें या आप लिखें, ठीक है। तो एक्टिविटी अपनी शुरू करें। ये देखें बिल्कुल इसकी पूरी जो एक्टिविटी है वो वेब थ्री Blockchain से रिलेटेड है, ताकि आपकी एक प्रोफाइल बनना शुरू हो, लोगों को आप as a blockchain developer नज़र आए। तो लिंक्डइन की प्रोफाइल बनाना जो है ये आपका काम है, बेहतर से बेहतर बनाएं ताकि आपको फ्रीलांसिंग का जो काम है वो मिलने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो अभी से लगेंगे तो अभी देखें, मैंने बताया ना कि डिसेंट्रलाइज, पूरा इंटरनेट डिसेंट्रलाइज्ड होना है, बहुत बहुत टाइम लगेगा और अभी तो कुछ भी नहीं हुआ है, पूरा इंटरनेट आपको डिसेंट्रलाइज करना है। तो रिकमेंड करता हूँ कि मैंने ख़ास तौर पे ये प्रोफाइल के ऊपर बात करनी थी आज, ठीक है। तो चलें जी, अब जो है वो आज का लेक्चर जो है वो हम शुरू करते हैं। मैंने जिस तरीके से बताया है आपको कि आज के जो लेक्चर वह में हम सीखेंगे कि एड्रेस डाटा टाइप क्या होती है। एड्रेस हमने एड्रेस जो है वो हमने सेकंड लेक्चर में भी बात की थी। एड्रेस डाटा टाइप क्या है, एड्रेस होता क्या है, एक वॉलेट का एड्रेस, एक यूज़र का जो है वो यूज़र का भी एड्रेस हो सकता है, एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का एड्रेस होता है। तो एड्रेस बेसिकली हो, होता ये कि आपकी आइडेंटिटी को ज़ाहिर करता है।
ठीक है, आपकी आइडेंटिटी को ज़ाहिर करता है एक एड्रेस। आपके वॉलेट के आप एड्रेस ही शेयर करते हैं ना, तभी आप जो है वो सेंड एंड रिसीव पर्पस के लिए आप एड्रेस शेयर करते हैं एक दूसरे से। तो एड्रेस क्या बेसिकली आपकी एक आइडेंटिटी है। बहुत सिंपल सी डाटा टाइप है। जब हम कोड करेंगे आज स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट अपना तो आपको एक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैपिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट है। एड्रेस यही बताया कि एड्रेस आपकी एक आइडेंटिटी को शो करता है, ठीक है। तो मैपिंग मैपिंग क्या चीज़ है? मैपिंग क्या है? मैपिंग एक डाटा टाइप है और मैपिंग करती है कि ये डाटा को स्टोर करती है की वैल्यू पेयर में। मतलब कि की वैल्यू पेयर में कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि let suppose एक कार है, ठीक है, और एक कार का जो कलर क्या है वो एक कार जो हो गई वो की हो गया, ठीक है। अभी हम इसको कोड भी करेंगे, मैं सिर्फ अभी एक एग्जांपल दे रहा हूँ। एक कार है वो उसकी की हो गया, उसका कलर जो है वो रेड है, तो कार की है, वैल्यू क्या है रेड, ठीक है। या मैं कार की जगह, तो ये आपको समझ में आना चाहिए। ये अगेन ये जावास्क्रिप्ट के अंदर भी कॉन्सेप्ट है डिक्शनरीज का, ठीक है। वहाँ से भी आपको अगर जो मेरे पुराने लेक्चर्स देख चुके हैं वहाँ से भी आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि डिक्शनरीज को ही मैपिंग कहते हैं। मैपिंग क्या है? की वैल्यू पेयर में डाटा स्टोर करते हैं। अभी आपको समझ में नहीं आएगा, जब हम कोड करेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो चलें जी, मैंने ऊपर ऊपर से बताया एड्रेस क्या है, डाटा टाइप, आपकी आइडेंटिटी, और मैपिंग क्या है, डाटा को की वैल्यू पेयर में स्टोर करता है। अभी हम कोड करने जा रहे हैं और ये दोनों चीज़ों को समझेंगे और तब आपको अच्छे तरीके से समझ में आएंगे, ठीक है। मैं डेफिनेशंस वगैरह नहीं लिखता हूँ कि एड्रेस क्या है, मैपिंग क्या है, मैं इसी तरीके से बताता हूँ आपको। एड्रेस क्या चीज़ है, मैपिंग क्या है, आप ये बिल्कुल जो है वो गूगल कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। लेकिन अगेन आपको समझ में उसी वक्त आएगा जब आप खुद से कोड करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। गूगल भी आपको एक डेफिनेशन दे देगा, ठीक है, कि mapping is used to store data in key value pairs, but how. तो आपको हाउ का जो जवाब जो है वो आपको जब आप कोड करेंगे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को तभी मिलेगा। तो चलें हम भी जो है वो अब मूव करते हैं, अपने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को जो है वो लिखना शुरू करते हैं। मैं जाऊंगा रिमिक्स के ऊपर और बिल्कुल मेरा रिमिक्स जो है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है, remix dot ethereum dot O R G, ठीक है। हम पहली जो है एक फ़ाइल बनाते हैं कॉन्ट्रैक्ट्स में जाके, lecture five dot S O L. अब आपको तो ये आ जाना चाहिए फ़ाइल किस तरीके से बनती है और जो है वो कॉन्ट्रैक्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है। सबसे पहले जो है वो हम जूम इन कर लेते हैं। कॉन्ट्रैक्ट स्ट्रक्चर में अगेन प्रेगमा, पहली लाइन, कंपाइलर वर्जन बताना है, ठीक है।
और हम जो है वो कंपाइलर वर्जन बता देते हैं ये। चलें जी, अब अगला कॉन्ट्रैक्ट स्ट्रक्चर में कॉन्ट्रैक्ट का नाम रख लेते हैं, कॉन्ट्रैक्ट का नाम रख लेते हैं मैपिंग ही रख लेते हैं, ठीक है। मैपिंग हम सीख रहे हैं, मैपिंग में ही मैं आपको एड्रेस डाटा टाइप समझा दूंगा, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट का नाम आप मैपिंग रखें, कुछ भी रखें, आपके ऊपर है, ठीक है। अच्छा जनाब, कॉन्ट्रैक्ट का नाम भी रख लिया, पहली लाइन जो है वो हमने कंपाइलर की बता भी दी, और अब जो है वो हम मैपिंग को डिफ़ाइन करने बता जा मतलब लिखने जा रहे हैं कि किस तरीके से, जिस तरीके से आप एक पब्लिक वेरिएबल को, एक वेरिएबल को बताते हैं सॉलिडिटी में कैसे बताते हैं। अगर कोई स्ट्रिंग है तो आप स्ट्रिंग लिखते हैं कीवर्ड, और उसके आगे अगर वो स्ट्रिंग आप पब्लिक करना चाहें तो बेशक कर सकते हैं, ठीक है। और उसके आगे आप कोई भी नाम सक, नाम रख सकते हैं स्ट्रिंग का, वेरिएबल का, ठीक है। इस वक्त वेरिएबल क्या है, एक स्ट्रिंग है, तो वेरिएबल का कुछ भी नाम रख सक नाम रख सकते वाई जी, और उसके आगे आप उस वेरिएबल को डिफाइन मतलब कि इनिशियलाइज भी वैल्यू भी बता सकते हो, ठीक है। तो अच्छा, इस तरीके से आप वेरिएबल को बताते हो। तो मैपिंग को भी आप बताने के लिए क्या करेंगे, मैपिंग का कीवर्ड यूज़ करेंगे, ठीक है। मैपिंग का कीवर्ड यूज़ करेंगे, और मैपिंग के कीवर्ड के बाद मैपिंग मैंने आपको बताया कि एक की वैल्यू पेयर में डाटा को सेव करती है। तो इस वक्त में एक मैं जो है वो की बताऊंगा कि की की कौन सी डाटा टाइप है और वैल्यू जो मुझे मिलेगी वो भी किस डाटा टाइप की होगी। Data type again last lectures और उससे पिछले लेक्चर में भी हमने डाटा टाइप्स पढ़ी हैं, मैं अभी तक उन्हीं को यूज़ करूँगा। हमने you int data type पढ़ी है, पॉजिटिव नंबर्स, हमने इंट डाटा टाइप पढ़ी है, पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर दोनों को स्टोर करने के लिए यूज़ होती है। हमने स्ट्रिंग पढ़ा है, ठीक है, सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स को। तो मैं अभी इन्हीं डाटा टाइप्स को यूज़ करके, और एड्रेस, एड्रेस क्या बेसिकली एड्रेस भी देखा हुआ है कि एड्रेस क्या है, सिर्फ एक आपके जो है वो यूज़र की आइडेंटिटी, और एड्रेस कैसे स्टार्ट होता है zero x one two three three और एक रैंडम हैश, ठीक है। तो इस तरीके से। तो मैपिंग क्या है, मैपिंग भी दो डाटा टाइप बताएगी, मतलब कि वो दो डाटा टाइप एक्सेप्ट कर रही होती है कि मेरी की कौन सी डाटा टाइप की है और वैल्यू मेरी कौन से डाटा टाइप की है। तो मैं इस वक्त बता रहा हूँ कि मेरी जो की होगी वो है एड्रेस डाटा टाइप, फिर आपको ये साइन इक्वल टू और ग्रेटर देन <laughs> ये बताता है कि की इस वक्त की क्या बन जाएगी मेरी एड्रेस, और वैल्यू जो मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि जब मैं यहाँ पे कोई एड्रेस लिखूँ, ठीक है, let suppose अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि कोई भी कार का नाम लिखूँ और उस कार का मुझे कलर बता दे, ठीक है, तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे की ये है मेरी एक एड्रेस होगी, और और मेरी वैल्यू जो मैं एक्सेप्ट करूँगा वो you int दे देता हूँ <coughs> कि आ, मतलब कि जब भी मैं कोई एड्रेस लिखूँगा यहाँ पे तो उस एड्रेस में जो भी वैल्यू स्टोर होगी वो एक पॉजिटिव नंबर होगा, और जब भी मैं वो एड्रेस लिखूँगा तो बस वो मुझे पॉजिटिव नंबर यहाँ पे सामने आ जाना चाहिए, ठीक है, इस तरीके से, क्योंकि मैपिंग के डाटा को स्टोर करवाने के लिए यूज़ होती है। तो अगर मैं इस एड्रेस, किसी भी एड्रेस के अगेंस्ट कोई एक वैल्यू स्टोर करवाऊंगा और वो वैल्यू हमेशा होगी पॉजिटिव, क्योंकि you int है, ठीक है। तो जब भी मैं कोई वैल्यू स्टोर करवा दी और जब मुझे उस वैल्यू को गेट करना हो, हासिल करना हो, <coughs> तो मैं वो एड्रेस लिखूंगा, की लिखूंगा, तो ऑटोमेटिक मेरे पास you int आ जाएगा। <coughs> तो बिल्कुल बात ये हो रही है कि मैपिंग के ऊपर, ठीक है। मैपिंग पे हमेशा आपको मैपिंग बतानी पड़ती है कि उसकी की किस डाटा टाइप की होगी और उसकी वैल्यू में क्या उसको डाटा डाटा टाइप होनी चाहिए, ठीक है। और ये जो हम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली लिख रहे हैं ये कर लेते हैं। ये जब भी मैं कोई एड्रेस लिखूं, यूज़ केस क्या हो सकता है मैपिंग का, एक, एक एड्रेस लिखूं तो मुझे उसके अगेंस्ट उसका बैलेंस नज़र आ जाए, तभी मैंने यहाँ पे मैपिंग में एक एड्रेस लिखूं मैं, ठीक है। मतलब अभी तो मैंने सिर्फ अभी मैपिंग बता रहा हूँ, ठीक है। तो जब मैं वैल्यू स्टोर करवाना शुरू कर दूंगा मैपिंग के अंदर, ठीक है, तो जब भी मैं किसी एक एड्रेस के अगेंस्ट एक वैल्यू स्टोर करवाऊँ, एक बैलेंस स्टोर करवाऊँ, और जब मैं उस एड्रेस को कॉल करूँ तो मुझे उस एड्रेस के अगेंस्ट उसका बैलेंस आ जाना चाहिए। तो मैपिंग जो है वो इस तरीके से की और वैल्यू की पेयर में काम करती है। चलें जी, हमने मैपिंग बताना, कीवर्ड है ये भी, ये डाटा टाइप और ये डाटा टाइप, ये की वैल्यू, ठीक है। अब पब्लिक कर देते हैं इस मैपिंग को ताकि कोई भी इसे जो है वो एक्सेस कर सकता है। और जिस तरीके से आप वेरिएबल का नाम रखते हैं किसी भी सॉलिडिटी में, तो आप मैपिंग का भी नाम रखेंगे। आप रख दो <clears throat> testing mapping, test mapping, ठीक है, कुछ भी नाम रखना आप रख, रख सकते हैं। अच्छा जी, मैपिंग आपने बता दी। चलें जी, मैंने बताया कि मैपिंग जो है वो डाटा को स्टोर करवाने के लिए यूज़ होती है। अभी तो सिर्फ मैंने मैपिंग बताई है, मैपिंग का नाम रखा है और मैपा को मैपिंग को जो है वो मैंने डिफ़ाइन किया है। अब मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, वो ये करेगा कि वो इस मैपिंग के अंदर डाटा स्टोर करवाएगा, ठीक है। तो फंक्शन बनाने के लिए फंक्शन का कीवर्ड यूज़ किया मैंने। फंक्शन के बाद हम क्या करते हैं, फंक्शन का हम नाम जो है वो बताते हैं, तो सेट बैलेंस, ठीक है, और उसके बाद फंक्शन को हम दे देते हैं आर्ग्यूमेंट दो, अगेन एक एड्रेस दे देते हैं, ठीक है, और इस फंक्शन में एक और आर्ग्यूमेंट दे देते हैं जो कि है मतलब कि अंडरस्कोर एक्स के नाम से अमाउंट या कुछ भी, ठीक है। मैं इस वक्त अपने आर्ग्यूमेंट का नाम ये रखा है मैंने पब्लिक, और फंक्शन को जो है वो बॉडी स्टार्ट करवाते हैं फंक्शन की। तो अब ये कर लेते हैं कि <clears throat> ये फंक्शन क्या है कि ये बैलेंस को सेट कर रहा है, बैलेंस को सेट कर रहा है मतलब कि बैलेंस को जो है वो वैल्यू स्टोर करवाएगा मैपिंग के अंदर, ठीक है। तो मैंने फंक्शन का नाम रखा है सेट बैलेंस, ठीक है। अब हम अपनी कैसे डाटा को स्टोर करवाना है मैपिंग के अंदर वो देखना शुरू करते हैं। तो मेरी मैपिंग का नाम क्या है, टेस्ट मैपिंग मैं लिखूँगा। मैं डाटा को स्टोर करवाने जा रहा हूँ मैपिंग के अंदर। मैंने अपनी मैपिंग का नाम कॉल किया टेस्ट मैपिंग, फिर ये मैं स्क्वायर ब्रैकेट्स लिखूँगा, ठीक है। और इस फंक्शन के अंदर जब जब मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा तो इस फंक्शन को दो आर्ग्यूमेंट्स चाहिए होंगे, एक एड्रेस और एक यूइंट, मतलब कि एक नंबर चाहिए होगा। तो मैपिंग को भी क्या चाहिए, एक एड्रेस चाहिए और एक यूइंट, ठीक है। लेकिन जब आप मैपिंग के अंदर डाटा के डाटा जो स्टोर करवा रहे हैं, ठीक है, वो मतलब कि मैपिंग को सिर्फ की चाहिए होगी। जब आप मैपिंग को बताओगे कि मेरे इस एड्रेस के अगेंस्ट इस वैल्यू को स्टोर करवाओ, तो यहाँ पे अभी आपको क्या करना पड़ेगा, underscore A double D R equal to underscore X, ठीक है। आपको ये लाइन समझनी होगी। मैंने मैपिंग को कॉल किया, स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाद की, मतलब की हमेशा जो है वो मैपिंग के अंदर आपको स्क्वायर ब्रैकेट्स में बतानी पड़ेगी, ठीक है। मैपिंग डाटा स्टोर करवाने के लिए यूज़ हो रही है और <clears throat> मेरी की इस वक्त क्या है, एड्रेस है, ठीक है। तो मैंने अंडरस्कोर एड्रेस लिखूंगा मैंने, ठीक है, क्योंकि जो फंक्शन है मेरा, और उसके अगेंस्ट फंक्शन में ही मैं अपने, जब मैं फंक्शन को कॉल करूँगा तो फंक्शन में मैं दो आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ, एक तो है एड्रेस जो कि मैंने यहाँ पे बता दिया, और फिर जो फंक्शन में मैं आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ, ठीक है, दूसरा क्या है, एक अमाउंट या एक पॉजिटिव नंबर, तो मैंने यहाँ पे ये डिक्लेयर कर दिया। मतलब कि जब जब ये फंक्शन रन होगा तो वो मैपिंग के अंदर एक वैल्यू स्टोर करवाते हुए जाएगा। वो कैसे करवाएगा, वो बताएगा मैपिंग को कि मैपिंग तुम्हारा एड्रेस ये है, तुम्हारी की ये है, और उस की के अगेंस्ट वैल्यू ये है, ठीक है। एक बार फंक्शन रन किया तो ये बताएगा मुझे, दूसरी बार रन करूँ रन करूँगा तो जो भी मैं फंक्शन में एड्रेस बता रहा हूँ तो मैपिंग ये लाइन क्या करेगी, ये उसको एड्रेस ये बताएगी, और जो भी मैं अमाउंट बता रहा हूँ ये उसकी वैल्यू अमाउंट को यहाँ पे स्टोर करवा देगी। जितनी बार आप फंक्शन रन करेंगे मैपिंग उतनी बार डाटा स्टोर करवाती रहेगी, ठीक है। तो ये छोटा सा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है। आए ज़रा इसको ज़रा टेस्ट करते हैं और फिर ये आपको समझ में आएगा। कंपाइल हो गया है, ये वार्निंग है, इसे छोड़ दें, ठीक है।
तो चलें जी, लेक्चर फाइव डिप्लॉय करने के लिए पहला अकाउंट है, ठीक है। मैंने पहला अकाउंट सेलेक्ट किया हुआ है। इन्वायरमेंट क्या है मेरा, जावास्क्रिप्ट वी एम लंदन, ठीक है। अब मैं डिप्लॉय कर रहा हूँ, कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय हो गया है, ठीक है। इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर लेते हैं और ग्रीन सिग्नल आ चुका है, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट मेरे पास डिप्लॉय हो चुका है। अगेन अब गौर से समझिएगा कि मैपिंग मैपिंग भी डाटा स्टोर करवाने के लिए यूज़ होती है, ठीक है। इस वक्त मेरी मैपिंग का नाम क्या है, टेस्ट मैपिंग, और टेस्ट मैपिंग के आगे आपके पास ऑटोमेटिकली एक इनपुट फील्ड आ गई है और वो इस इनपुट फील्ड में वो लिखा हुआ भी आ गया है कि एड्रेस, मतलब कि मैपिंग की मैपिंग का जो की होगा, की की जो डाटा टाइप होगी वो हमेशा यहाँ पे उसकी लिखी हुई आ जाएगी। मतलब कि मैपिंग के अंदर इस वक्त एक एड्रेस के अगेंस्ट एक एड्रेस के अगेंस्ट एक वैल्यू पॉजिटिव नंबर स्टोर होगा एक एड्रेस के अगेंस्ट। Let suppose मैं ये दूसरा एड्रेस है, ठीक है, मैं इसे कॉपी करता हूँ, दोबारा पहले पे चले आता हूँ, मतलब कि मैंने एक एड्रेस कॉपी किया ये वाला, ठीक है, और मैं ज़रा इस एड्रेस के अगेंस्ट की कोई इस चेक ये ये चेक करता हूँ कि क्या इस एड्रेस के अगेंस्ट कोई नंबर स्टोर है कि नहीं। टेस्ट कर लेते हैं पहले। ऐसी मैंने एड्रेस कॉपी किया, पेस्ट किया और मैंने चला दिया। मेरे पास आंसर क्या आ गया, यहाँ पे ज़ीरो आ चुका है, देख सकते हैं आप, ज़ीरो आ चुका है। कि आप, मैं थोड़ा जूम भी कर देता हूँ, ज़ीरो, कि यहाँ पे आपको इस एड्रेस के अगेंस्ट कोई वैल्यू ही नहीं है, ठीक है। चलें जी, क्योंकि हमने अभी तक डाटा स्टोर ही नहीं करवाया मैपिंग के। डाटा स्टोर करवाने के लिए कौन सा फंक्शन है हमारा, सेट बैलेंस का फंक्शन है, ठीक है। तो ज़रा सेट बैलेंस का फंक्शन अब करते हैं। एड्रेस मैंने अब मैंने यहाँ पे इसको अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये फंक्शन ओपन हो जाएगा। ये फंक्शन को दो आर्ग्यूमेंट्स चाहिए। मैंने यहाँ पे लिखूंगा एड्रेस, ठीक है, कोई भी यहाँ से आप एड्रेस कॉपी कर लें, ठीक है। मैंने सेकंड एड्रेस कॉपी किया था, ठीक है, और मैं यहाँ पे कोई भी वैल्यू यहाँ पे लिख दूँ। Let suppose इस एड्रेस अगेंस्ट दो सौ इथीरियम है, खैर यहाँ पे दो सौ अगर इथीरियम मुझे लिखने हो तो मैं ऐसे नहीं लिखूँगा, मैं दो सौ के बाद अठारह डेसिमल्स पॉइंट भी लगाऊंगा। उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे वे के ऊपर कि वे क्या है, ठीक है, वो हमारा उसके ऊपर एक पूरा लेक्चर होगा। बहरहाल let suppose मैं इस एड्रेस के अगेंस्ट दो सौ इथीरियम स्टोर करवा रहा हूँ। मैंने एड्रेस लिखा, दो सौ लिखा, ट्रांजैक्ट किया, बिल्कुल ट्रांजैक्शन हो गई, ग्रीन टिक आ गया, ठीक है। अब ये मेरा, अब मुझे मैपिंग के अंदर जो है वो डाटा चेक करना है कि क्या मेरी जो मैपिंग है क्या उस एड्रेस के अगेंस्ट कोई वैल्यू स्टोर है। तो पहले तो ज़रा जो है वो कोई यही एड्रेस कॉपी कर लेते हैं, इसके अगेंस्ट क्या कोई वैल्यू स्टोर है, वो कहेगा नहीं, ज़ीरो आ रहा है। और इस एड्रेस को अगर कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं तो अब आना चाहिए दो सौ, क्योंकि इस एड्रेस के अगेंस्ट मैंने दो सौ एक नंबर है दो सौ मैंने अभी आपके सामने स्टोर करवाया है। तो अब जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो बिल्कुल देख रहे हैं मेरे पास दो सौ आ रहा है। और जब मैं इस एड्रेस को कॉपी करता हूँ तो मेरे पास, जब मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो मेरे पास ज़ीरो आ जाता है, क्योंकि इस एड्रेस के अगेंस्ट मैंने कोई वैल्यू स्टोर करवाई ही नहीं है, ठीक है। तो मैपिंग के बहुत से यूज़ केसेस हैं सॉलिडिटी के स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में। टोकन के कॉइन टोकन बनाना हो आपको, अगेन आपको टोकन के कॉन्ट्रैक्ट में एक फंक्शन होता है बैलेंस ऑफ का, कि भाई हर यूज़र के भी अगर मुझे बैलेंस देखना हो तो मैं कैसे देख देख सकता हूँ। मैपिंग वहाँ पे यूज़ होगी कि मैं मैपिंग को जो है वो एज ए एड्रेस की उसकी रखूँ और वैल्यू जो है वो उसकी you int रखूँ, और जो है वो मैं टोकन का एड्रेस मालूम कर सकता हूँ कि इस एड्रेस के अगेंस्ट कितने कॉइन्स पड़े हुए हैं। तो मैपिंग तो ये है, इसका यूज़ केस है एक, ठीक है। लॉजिकली इस तरीके से आप मैपिंग को यूज़ कर सकते हैं। एक और वैल्यू आप स्टोर करवाते हैं, कोई सा भी एड्रेस यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। स्टोर करवाने के लिए अगेन सेट बैलेंस का फंक्शन हमने लिखा है, ठीक है। मैं यहाँ पे वो एड्रेस कॉपी करता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ फोर फाइव हंड्रेड now, ठीक है। कोई भी वैल्यू ट्रांजैक्ट करता हूँ, हो गई स्टोर, ठीक है। ये तो पुराना वाला ही एड्रेस है, ठीक है, जो ये वाला कॉपी हुआ हुआ है फर्स्ट फर्स्ट वन वाला। तो इस एड्रेस के अगेंस्ट तो कोई भी वैल्यू है ही नहीं, ज़ीरो। लेकिन जो ये चौथा वाला था, ठीक है, इसको कॉपी करते हैं और क्योंकि अभी अभी मैंने इसमें पाँच सौ की जो वैल्यू है वो स्टोर करवाई है और देख सकते हैं आपके सामने कि उसने जो है वो हमें पाँच सौ की जो वैल्यू है कि इस एड्रेस के अगेंस्ट ये वैल्यू स्टोर है। आप मैपिंग में जितनी चाहे वैल्यू स्टोर करवा लें। काम कैसे करता है ये इंपॉर्टेंट काम था कि मैपिंग एक की वैल्यू पेयर में डाटा स्टोर करवाती है इस तरीके से, और आपको की की भी डाटा टाइप बतानी पड़ती है और आपको वैल्यू की भी डाटा टाइप बताओगे। मैं यहाँ पे कुछ भी मैपिंग में डाटा टाइप यहाँ पे मैं की को रख दूँ स्ट्रिंग स्ट्रिंग रख दूँ, ठीक है, या you int रख दूँ या इंट रख दूँ, और वैल्यू को मैं बेशक स्ट्रिंग रख दूँ, बुलियन रख दूँ, एड्रेस रख दूँ। ये अब आप पर है कि आप लॉजिकली मैपिंग को कैसे यूज़ करते हैं। तो हमने क्या किया, हमने छोटा सा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखा और अभी आपके सामने मैपिंग के लिए हमने लिखा और उसमें हमने एड्रेस डाटा टाइप भी पढ़ी और हमने जो है वो कॉन्ट्रैक्ट को टेस्ट किया। एक और वैल्यू को हम स्टोर करवा लेते हैं किसी दूसरे एड्रेस के अगेंस्ट। चलें ये वाला फाइव सी सिक्स वाला कॉपी किया अगेन यहाँ पर लाके इस एड्रेस को हटा दिया, इसके अगेंस्ट हम चार सौ लिख लेते हैं वैल्यू, ट्रांजैक्ट किया, हो गई। दोबारा यहाँ पे ये वाला एड्रेस कॉपी करते हैं तो चार सौ आ गया। तो इस तरीके से आप एक से ज़्यादा वैल्यूज़ मैपिंग के अंदर एज अ की वैल्यू पर डाटा स्टोर करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, छोटा सा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट था, ठीक है। और मैपिंग इंशाल्लाह आपको समझ में आई होगी। अगर फिर भी नहीं समझ में आए तो कमेंट्स में सवाल करें, मैं मैपिंग आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में कर दूँगा, अगर आपको मैपिंग नहीं समझ में आई तो और बात कर लेंगे इसके ऊपर। बहरहाल चलें अब एक और कॉन्ट्रैक्ट लिखते हैं, एक और कॉन्ट्रैक्ट लिखते हैं, ठीक है। तो मैं जो है वो इस कॉन्ट्रैक्ट को यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, और चलें पूरे हटा देता हूँ, और अब जो है यहाँ से ये भी हटा देता हूँ। मैपिंग आपको समझ में आई है। एक और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिख लेते हैं, और वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली थोड़ा सा काम उसका भी यही होगा, उसमें हम कंस्ट्रक्टर भी यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। कंस्ट्रक्टर हमने पढ़ा हुआ है, उसमें हम कंस्ट्रक्टर में M S D dot sender भी रख लेते हैं, यूज़ कर लेते हैं, ताकि आपको चीज़ें बार बार जो है वो बहरहाल उस अभी जो मैं स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखवाने जा रहा हूँ वो उसका गोल ये है कि वो एक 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 किस्म का एक टोकन का कॉन्ट्रैक्ट लगे, मतलब कि टोकन बनाने जा रहे हैं हम। हालांकि अभी जो हम लिखेंगे वो कोई इतना बड़ा पूरा टोकन का कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, वो एक छोटा सा उसका एक हम फंक्शन भी यूज़ करेंगे, ठीक है, कि टोकन का कॉन्ट्रैक्ट या एक सिंपल कॉइन कैसे बनाया जाता है। तो ज़रा जो है वो हम चीज़ें सीखना शुरू कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, ताकि अगेन हमारा हम जब अपनी सॉलिडिटी कंप्लीट करने के बाद जाएं जो तो जब जो है वो हम अपने प्रोजेक्ट्स बनाने की तरफ जाएं तो हमें ये सारी चीज़ें आती हों। प्रैग्मा सॉलिडिटी मैं आपको एक और तरीके से बताता हूँ। प्रैग्मा सॉलिडिटी कंपाइलर वर्जन बताता है, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं कंपाइलर वर्जन ऐसे भी बता सकता हूँ, ठीक है। ये अब आपको I think line समझ में आ गई होगी कि मैं कौन सा कंपाइलर वर्जन यूज़ करना चाहता हूँ, पॉइंट सेवन और पॉइंट नाइन के बीच में, ठीक है, कोई एरर भी नहीं है। चलें अगली लाइन क्या होती है, कॉन्ट्रैक्ट का नाम लिखूंगा, कॉन्ट्रैक्ट का नाम रख देते हैं सिंपल कॉइन, सिंपल कॉइन, ठीक है। चलें जी ये हो गया। अब एड्रेस डाटा टाइप है, एड्रेस एक मतलब कि कर ले कर ये लेते हैं कि अब जो मैं करने जा रहा हूँ कि जो भी मिंटर होगा ना, जो इस कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय करेगा उसका नाम हम रख देते हैं मिंटर, ठीक है। और जो भी कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करता है उसका एक एड्रेस होता है, तो हम उस एड्रेस को मिंटर में स्टोर करवा लेते हैं। कैसे होगा आए ज़रा करते हैं। पहले तो हम लिखेंगे एड्रेस का कीवर्ड, उस मिंटर उस और उसको पब्लिक कर देंगे। मतलब कि जो मिंटर जो है वो एक एड्रेस है और वो पब्लिक है, कोई भी उसे देख सकता है कि किसने ये कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय किया है या किसका ये टोकन का कॉन्ट्रैक्ट है। सिंपल कॉइन जो है ये है किसका, किसने इसको डिप्लॉय किया है, ठीक है। चलें जी, ये हो गया। और फिर जो है वो हम कंस्ट्रक्टर में बता देते हैं, ये पुराना वाला ही काम है कि लास्ट लेक्चर वाला। कंस्ट्रक्टर में हम बता देते हैं कि जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय डिप्लॉय करने जाए हम तो मिंटर जो है वो M S G dot sender के बराबर हो जाए। देख लें इस वक्त मिंटर मैंने सिर्फ बताया था, इनिशियलाइज कब किया यहाँ पे कंस्ट्रक्टर में, कि कंस्ट्रक्टर क्या होता है, at the time of deployment run होता है, ठीक है, हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, और एक ही बार रन होता है, ठीक है। तो जब रन होगा तो मैंने बोला कि मिंटर जो है बराबर हो जाए M S D dot sender से। M S D dot sender जो भी फंक्शन को कॉल करेगा या कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय करेगा, ठीक है, या Blockchain से डाटा को रीड कराएगा या वैल्यू जो है वो अपडेट करवाएगा, तो वो कोई ना कोई तो यूज़र होगा और उस यूज़र की कोई ना कोई आइडेंटिटी होगी, वो एक एड्रेस के ज़रिए काम कर रहा होगा। तो अगेन मिंटर क्या है, मैं अगर कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय करूँगा तो मैं मिंटर बन जाऊँगा, मैं जिस एड्रेस से डिप्लॉय करूँगा वो मिंटर बन जाएगा। तो मैंने क्या किया कि जब मैं कंस्ट्रक्टर से कंस्ट्रक्टर में M S D dot sender का मतलब ये है कि डिप्लॉय करने वाला मिंटर के बराबर हो जाएगा, मिंटर जो भी ये एड्रेस होगा वो मिंटर में आ जाएगा और फिर मैं उसे देख भी सकता हूँ मिंटर पे जब मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। चलें जी ये, और फिर एक काम कर लेते हैं, मैपिंग जो है वो भी दोबारा यूज़ कर लेते हैं। मैपिंग दोबारा यूज़ करने के लिए, मैपिंग क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैं अभी बता देता हूँ, क्योंकि भाई अगर मैंने कॉइन बना लिया, ठीक है, मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे ये जो टोकन जो है वो किस एड्रेस के ऊपर पड़े हुए हैं, ठीक है, ठीक है, या किस एड्रेस के अगेंस्ट कितना वैल्यू, कितनी जो है वो अमाउंट है। तो अगेन वही चीज़ करने लगे जो इससे पिछले वाले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में की है, मैपिंग। फिर लिखेंगे हम की बताएंगे कि इस वक्त अगेन मैं एड्रेस बता रहा हूँ और वैल्यू भी मैं इस वक्त यूइंट बता रहा हूँ, पब्लिक कर देते हैं और बैलेंस ऑफ जो है वो इसका नाम रख देते हैं, आप कुछ भी नाम रखें। मैंने मैपिंग इसलिए बनाई है क्योंकि भाई मुझे एक एड्रेस के अगेंस्ट एक वैल्यू चेक करनी है, एक अमाउंट चेक करनी है, पॉजिटिव नंबर चेक करना है, तो मैंने इसलिए नाम रखा है बैलेंस ऑफ, ठीक है। चलें जी अब आगे चलते हैं। अब एक फंक्शन बनाते हैं, फंक्शन बनाते हैं मिंट का। मिंट का फंक्शन बोल दें, या इससे पहले जो हमने चीज़ की वो भी क्या थी, वो भी हम एक जो है वो हम एक मैपिंग के अंदर डाटा स्टोर करवा रहे थे, ठीक है। तो ये भी मैं एक दूसरे तरीके से आपको बता रहा हूँ कि टोकन का कॉन्ट्रैक्ट के अंदर भी मिंट का फंक्शन होता है, ठीक है। तो चले जी, फंक्शन हमने रखा मिंट का, अभी फंक्शन को बनाते हैं और आपको समझ में आएगा चीज़। फंक्शन को दो आर्ग्यूमेंट दे देते हैं, एड्रेस ठीक है, उसका नाम रख देते हैं रिसीवर, रिसीवर, ठीक है। दूसरा आर्गुमेंट यूइंट, उसका नाम रख देते हैं अमाउंट, ठीक है। पब्लिक कर देते हैं फंक्शन को, कोई फंक्शन से रिटर्न नहीं करवाते हैं। अच्छा, ये फंक्शन मिंट का फंक्शन कर क्या रहा है? ये करेगा ये कि अभी हम इसकी बॉडी में लिखते हैं कम अपनी अगली लाइन कोड की। ये फंक्शन मिंट का करेगा ये कि हमारी इस मैपिंग में डाटा स्टोर करवा दे और ये आपको एक कॉइन की तरह बिहेव करना शुरू हो जाएगा। मैं बताता हूँ कैसे। डाटा स्टोर करवाने के लिए मैपिंग के अंदर आप मैपिंग का नाम कॉल करेंगे, फिर आप स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाएंगे, फिर आप की बताएंगे, और की मैपिंग की की क्या है, एड्रेस, और ये फंक्शन में एड्रेस क्या है, रिसीवर, ठीक है, बिल्कुल। फिर आप इक्वल टू या प्लस इक्वल टू कर लें, क्योंकि आप जो है वो आप जो है वो इसमें इस एड्रेस के अगेंस्ट इतनी अमाउंट ऐड करवा रहे हैं, ठीक है। चलें जी, असाइन करवा रहे हैं और ऐड करवा रहे हैं दोबारा, मतलब कि अभी हम देख रहे हैं इसको प्लस इक्वल टू का ये है कि जब मैं पहली बार फंक्शन कॉल करूँगा तो let suppose मैंने उसको दे दिया अमाउंट टेन, दोबारा मैं इसी एड्रेस में कॉल कर रहा हूँ, इसी एड्रेस के अगेंस्ट ट्वेंटी ऐड करवाना चाहता हूँ, तो टेन प्लस ट्वेंटी, ये प्लस इक्वल टू का मतलब ये होता है थर्टी हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाएगी। और इससे पिछले वाले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में क्या हो रहा था, वो सिर्फ असाइनिंग थी। अगर मैं दोबारा उस एड्रेस के अगेंस्ट कुछ भी लिखूँगा, कुछ भी वैल्यू दूंगा, तो वो उस पिछली वाली वैल्यू को जो है वो रिप्लेस कर देगा, ठीक है। तो चलें जी, ये फंक्शन देख लेते हैं। फंक्शन ख़त्म हो गया लिखना, बस एक ही लाइन लिखनी थी हमने बॉडी। फंक्शन क्या है, फंक्शन का नाम क्या है, मिंट। मतलब कि वो करेगा ये कि हमारी इस मैपिंग के अंदर जो भी इस फंक्शन में एड्रेस दिया हुआ होगा, ठीक है, वो इसकी अमाउंट को सेट कर देगा, ऐड कर देगा या डाटा स्टोर करवा देगा, ठीक है। चलें जी, टेस्ट करते हैं। डिप्लॉय, डिप्लॉय हो गया। अच्छा, इस वक्त क्या मेरे मिंटर, चलो ये देख लेते हैं। और बिल्कुल पहले किस लेक्चर हमने one two three one five C six से कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय किया है, इस अकाउंट से हमने कॉन्ट्रैक्ट को डिप्लॉय किया है, तो मिंटर भी यही होना चाहिए। बिल्कुल देख लें, आपके सामने नज़र आ रहा है। मिंटर कौन है, मिंटर कौन है, ये वाला एड्रेस फाइव सी सिक्स, क्योंकि एड्रेस सेलेक्ट हुआ हुआ था। जब मैंने डिप्लॉय का बटन दबाया तो कंस्ट्रक्टर का फंक्शन चला और कंस्ट्रक्टर ने बताया कि मिंटर जो है वो M S G dot sender के बराबर हो जाए। और जब मैंने मिंटर को चेक करा तो मिंटर जो है वो इस वक्त आपके सामने मिंटर जो है वो ये वाला एड्रेस है, मतलब कि मैं कॉन्ट्रैक्ट का डिप्लॉयर हूँ। ये वाला एड्रेस कॉन्ट्रैक्ट का डिप्लॉयर है, ये वाला, ठीक है, फाइव सी सिक्स वाला, ठीक है। अच्छा, बैलेंस ऑफ अगेन पिछला वाला स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, अगर मैं यहाँ पे कोई एड्रेस लिखता हूँ, ये वाले कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, एड्रेस ज़ीरो आ रहा है वैल्यू। अब मैं फंक्शन चलाता हूँ मिंट का। मिंट का फंक्शन क्या कर रहा है, वैल्यू के अंदर डाटा स्टोर करवा रहा है, ठीक है। तो मिंट का फंक्शन, सॉरी, ठीक है, मिंट का फंक्शन जैसे ही मैंने क्लिक किया विदाउट आर्ग्यूमेंट्स तो एरर आ गया आपके सामने, ठीक है, एरर इनकोडिंग आर्ग्यूमेंट्स। ओके, अब आर्ग्यूमेंट दे देते हैं, क्लिक कर गया और एड्रेस बताऊंगा मैं, अगेन कोई भी वैल्यू बता दूँ पाँच सौ, ठीक है। अब जब मैंने यही एड्रेस यहाँ पे कॉपी किया तो अब इसका बैलेंस पाँच सौ हो जाना चाहिए, बिल्कुल। तो मैंने पिछले वाले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट और इस वाले स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ कंस्ट्रक्टर डाला है और एड्रेस डाला है मिंटर का, लेकिन आपको एक टोकन की शक्ल के अंदर, टोकन के फंक्शन के अंदर एक मिंट का फंक्शन होता है, काम किस तरीके से करता है ये थोड़ा बहुत बताने की कोशिश की है आज हमने। मैपिंग सीखा, मिंट सीखा, फंक्शन मिंट का जो है वो मैपिंग के अंदर डाटा स्टोर करवाने के लिए बनाया, ठीक है। आप इसी तरीके से मतलब कि अब मैं अगर कोई दूसरा एड्रेस सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पे इसकी वैल्यू तीन सौ कर देता हूँ, बिल्कुल डाटा स्टोर हो गया, ठीक है। अब मैं इसी एड्रेस को यहाँ पे इसके अगेंस्ट चेक कर लेता हूँ तो थ्री हंड्रेड आ गया, ठीक है। तो मतलब कि मैपिंग यूज़ होती है डाटा को स्टोर करवाने के लिए की और वैल्यू के पेयर में। आपने की ये लिखी, उसने वैल्यू उसकी ये बता दी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है मैपिंग का सॉलिडिटी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है। इसलिए हमने आज दो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिखे और इसको आपने प्रैक्टिस करनी है और सवालात हो बिल्कुल वीडियो अपने कमेंट्स में बताएं, मैं नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो ज़रूर उसके ऊपर बात करूँगा, ठीक है। तो मैपिंग इंशाल्लाह आपको समझ में आई होगी, एड्रेस डाटा टाइप भी इंशाल्लाह आपको समझ में आया आया होगा, और अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल के ऊपर भी काम करें, ठीक है। कुछ ना कुछ एक्टिविटी डालते रहा करें वेब थ्री से रिलेटेड, Blockchain से रिलेटेड, ठीक है। और बिल्कुल सवालात हों कमेंट्स में पूछें, ख्याल रखें, नेक्स्ट लेक्चर में।